हेलो एवरीवन, देखते हैं Apke Partner ki Aj ki Energy कैसी रहने वाली है, कैसा रहेगा Apke Partner का आज का दिन। तो निकालते हैं कुछ कार्ड्स शफल डेक से। तो फर्स्ट कार्ड है हमारे पास फोर ऑफ कप्स। आज के दिन में अगर Apke Partner के पास कोई अपॉर्चुनिटी आती है, कोई इनके साथ फ्लर्ट करने की कोशिश करे, इनको करियर में कोई अपॉर्चुनिटी मिले, तो पॉसिबल है कि ये उस अपॉर्चुनिटी को रिजेक्ट करेंगे। इनके हाथ से वो अपॉर्चुनिटी छूट जाने की एनर्जी है। इवन आज के दिन में अगर आप अपनी तरफ से कोई एफर्ट लगाने की कोशिश करें तो ये आपको भी रिजेक्ट कर सकते हैं, या आपके प्रपोजल को रिजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। Next is the energy of again number four. तो यहाँ पर ऐसा पॉसिबल है कि पार्टनर के पास अगर ये पूरी तरीके से सिंगल है, अनमैरिड है, मतलब आपके साथ चीजें नॉर्मल नहीं चल रही हैं, शादी का कोई रिश्ता आता है तो ये शादी के प्रपोजल को भी रिजेक्ट कर सकते हैं। इवन ये आज के दिन में कुछ लोगों से रेजोनेट कर सकता है कि आपको बोल दें कि हमारी शादी नहीं हो सकती, लव मैरिज तो मैं नहीं करूंगा या नहीं करूंगी। ये एनर्जी है यहाँ पे कि जैसे शादी का प्रपोजल ये रिजेक्ट करें, एक्सेप्ट ना करें। कोई इनको करियर में पार्टनरशिप ऑफर करने की कोशिश करे तो हो सकता है ये उसको भी रिजेक्ट कर दें, मतलब ये एक्सेप्ट नहीं करेंगे। फोर फोर की एनर्जी है तो यहाँ पर फोर नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। विद इन फोर आवर्स ये एनर्जी आपके साथ रेजोनेट कर सकती है। Next is king of wands. आज इनका ध्यान कहीं और ही रहेगा। कहाँ रहेगा इनका ध्यान एंजल्स? कहाँ रहेगा इनका ध्यान? ओके, आज ये मनी लॉस के बारे में बहुत ज्यादा सोच सकते हैं। अगर इनको कहीं कोई लॉस हुआ है, पैसे से रिलेटेड, जॉब हाथ से चली गई है इनके, तो ये बहुत ज्यादा अपने को ही लेकर सोचेंगे, ध्यान रखेंगे। इवन यहाँ पर अगर आपके साथ इनका सेपरेशन चल रहा है तो ये सेपरेशन के बारे में बहुत ज्यादा सोच सकते हैं आज के दिन में। किसी के छोड़कर जाने पर बहुत ज्यादा सोचने की एनर्जी है, आपको भी स्पाई करेंगे ये, ठीक है। Next is the energy of ace of cups. कुछ लोगों के पार्टनर आज के दिन में आपकी तरफ खुद से आगे बढ़ के कोई कॉल मैसेज कर सकते हैं, जैसे ये खुद ही आपको अपना कप ऑफ लव ऑफर कर रहे हैं और आपसे बातचीत करें, आपके साथ सिचुएशंस को नॉर्मलाइज करने की कोशिश करें। Next is the energy of king of cups. देखिए कितनी अजीब एनर्जी है। यहाँ पर वॉन्ड्स की एनर्जी थी तो किंग ऑफ वॉन्ड्स आ गए, यहाँ पर कप्स की एनर्जी है तो किंग ऑफ कप्स आ गए, ठीक है। एनर्जी अट्रैक्शन वाली है कुछ लोगों के पार्टनर की, पैशन वाली है, फायरी एनर्जी है, एंड कुछ लोगों के पार्टनर की एनर्जी बड़ी ही इमोशनल, इमोशनल है और यहाँ पर सेपरेशन की भी वाइब्स है। तो पार्टनर आज के दिन में आपको बहुत ज्यादा मिस कर सकते हैं। आपके साथ बिताए हुए हर मोमेंट को के ऊपर, जहां पर भी आपने इनके लिए बहुत किया है, बहुत प्यार आ सकता है आपके ऊपर इन्हें, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर एस ऑफ कप्स है तो चांसेस है कि अपने इमोशंस, जो प्यार फीलिंग ये बहुत ज्यादा आपके लिए फील करेंगे आज के दिन में या करेंगी, ये सामने से बढ़कर अपनी अपना कप ऑफ लव आपको ऑफर कर दें, ठीक है। और जो जेस्चर होगा, जो एनर्जी होगी, वो बहुत पॉजिटिव होगा या होगी। क्यों? क्योंकि ये आपको जो लेकर फील कर रहे हैं, जब इंसान जबरदस्ती नहीं करता है किसी भी रिश्ते में, उसका खुद से मन होता है, प्यार होता है, इमोशन होता है, तो बढ़कर करता है। तो इनकी जो एनर्जी है आपको लेकर अगर प्यार वाली है और ये आपसे ट्रू लव करते हैं या करती हैं, तो ये सामने से बिल्कुल लुटा देने की एनर्जी है कि बस तुम मेरे हो और मैं तुम्हारा हूं। ये एनर्जी है आपके पर्सन की। Next is the energy of ace of wands. Yes, wands का जादू, हाँ। <laughs> यहाँ पर एनर्जी पैशन की भी है, तो पार्टनर आपके साथ रोमांटिक और क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं। अगर ये आपसे बात कर रहे हैं ऑलरेडी, तो आपको इनकी एनर्जी में बहुत ज्यादा अट्रैक्शन फील हो सकता है, इंटरेस्ट फील हो सकता है, आपकी तरफ बहुत ज्यादा कंसर्निंग ये बिहेव कर सकते हैं। इवन यहाँ पर ऐसी वाइब्स हैं कि आज के दिन में करियर में किसी तरीके की नई शुरुआत या बिल्कुल फ्रेश किसी चीज का फाउंडेशन रखना कि ये कोई नई चीज स्टार्ट कर रहे हैं बिजनेस में या नया जॉब स्टार्ट कर रहे हैं, ऐसा भी इनकी लाइफ में हो सकता है। कुछ लोगों के पार्टनर को करियर में किसी तरीके का लॉस देखना पड़ सकता है जो अनएक्सपेक्टेड रहे। कुछ लोगों के पार्टनर किसी को मेडिसिन्स खरीद के दे सकते हैं या मेडिसिन्स खुद के लिए खरीद के लाएं, ये मैसेज भी मुझे मिला अभी, ठीक है। यहाँ पर क्लियर वाइब्स है कि पार्टनर आपको लेकर बहुत ज्यादा पॉजिटिव, पैशनेट है। डिपेंड्स की एनर्जी आपके साथ किस तरीके से रेजोनेट करती है, बट यहाँ पर डबल एसेस की एनर्जी है, ठीक है। और दोनों ही ऐसे राजा हैं जो प्यार और फीलिंग्स को समझते हैं। And the last card is page of cups. कुछ लोगों को किसी नए व्यक्ति से भी कॉल मैसेजेस रिसीव हो सकते हैं, आपके पर्सन को, ये जो भी मेल या फीमेल है, बट इनकी नई किसी व्यक्ति से मुलाकात या बातचीत हो सकती है, ठीक है। या ये बिजनेस पार्टनरशिप के चलते कुछ नए रिलेशंस को बिल्ड करें, ये भी एनर्जी है यहाँ पे, जैसे नए लोगों से मिलना जुलना जिससे इन्हें फायदा हो, इनके बिजनेस ग्रोथ में फायदा हो, इनके जॉब में फायदा हो, प्रमोशन में फायदा हो, इस तरीके के भी कुछ नए कनेक्शंस बन सकते हैं इनकी लाइफ में आज के दिन में। आपको इनकी तरफ से जेस्चर या proper love offer, calls, messages and even lucky ones का रीयूनियन हो सकता है। आपकी एनर्जी में भी रीयूनियन की एनर्जी थी, वहां पर भी एनर्जी सिक्स की, सिक्स सिक्स की थी और यहां पर भी एनर्जी फोर फोर की है। मतलब आपके पर्सन के साथ आपका आज के दिन में रीयूनियन हो सकता है। पॉसिबल है कि कुछ लोगों के पार्टनर खुद ही बातचीत करे, खुद ही इनिशिएटिव करे, खुद ही सेपरेशन को एंड करे। एक लास्ट और निकाल लेते हैं, स्टार। यस, आज का दिन अच्छा है आपका भी और आपके पार्टनर का भी, तो कुछ अच्छा क्रिएट हो सकता है। एनर्जी में होप की एनर्जी है, तो ये आपकी कोई विश पूरी कर सकते हैं। इनकी अपनी लाइफ में जो ये मैनिफेस्ट कर रहे थे, जो ये प्रे कर रहे थे कि ऐसा हो जाए, ऐसा हो जाए, वो हो जाने की एनर्जी है। मैनिफेस्टेशन पूरा हो सकता है। आज के दिन में आपकी कोई विश पूरी कर दें ये, आपको कोई कमिटमेंट या फिर ऐसी एनर्जी में आ जाए कि आपकी तरफ बहुत ज्यादा रोमांटिक हो जाए, आपको बहुत ज्यादा वैल्यू करें, ठीक है। ओवर एंड ऑल पार्टनर की एनर्जी अच्छी है। सो गाइज, ये थी आपके पार्टनर की आज की एनर्जी। होप इस रीडिंग से आपको गाइडेंस मिली होगी। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। Thank you so much, bye bye, take care.